दोस्तों नमस्कार अभी हम HCF निकालना सीख रहे हैं HCF of 8, 9, 25 कैसे find करें इसके बात करेंगे तो दोस्तों इनके हम factor कर देते हैं 8 के factor करते हैं factor करने के लिए दोस्तों आप जानते हैं क्या करना पड़ेगा हमें अपना prime number से divide करना पड़ेगा आपके prime number कौन से हैं दोखिए 2, 3, 5, 7 यह आपके 1 से लेकर 10 तक के prime number सरब पर तुम अपना 2 से divide करेंगे तो 2 का divide क्या 8 में कितना 4 मिल गया 4 में 2 का divide क्या 2 मिल गया 2 का 2 में divide क्या हमें 1 मिल गया 9 के बात कर लेते हैं तो दोस्तों इसमें आपका 2 का divide नहीं हो रहा है यानि यह 9 2 से digital नहीं है तो हम किस के पास गया 3 के पास तो 3 का divide क्या 9 में कितना मिल गया 3 3 का 3 में divide आपका 1 मिल गया आगे 25 की बात करते है देखे 25 में आपका 2 का divide नहीं हो रहा है 3 का नहीं हो रहा है 5 का हो रहा है कितना 5 मिल गया 5 में 5 का डिवर्ट का 1 मिल गया 8 के हमारे पास factor क्या आगए दोस्तों ये factor आपको लिखे दिखा जा रहे है 9 के factor क्या मिल गया और 25 के क्या factor मिल गया 5 multiply 5 ठीक है हमें क्या चाहिए दोस्तों अपना है चाहिए इसको इस ट्रिक से समझे इसका फुल फोरिम क्या होता है highest common factor यानि आपको करना क्या है दोस्तों इन तीनों नंबर में common factor को देखना है ऐसे factor को देखना है जो यहां भी है यहां भी है क्या आपको दिखा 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 दिए रहा है दीखिया दो के बंज यहां है यहां और यहां नही तीन के बंज यहां है इन दोनों में नही नही फाइफ के बंज यहां है तो हैसी condition अपका огром क्या बनता है वन बनता है इस बात को गांड बांग लो ठीक है और इसके अलावा अन्य वीडियो में दोस्तों हमने LCM निकालना भी सिखा है चलिए LCM भी मैं आपको बता देता हूँ देखे दोस्तों LCM में पहले तो हम चेक करेंगे क्या कोई ऐसा फेक्टर है जो या तो तीनों में आया हुआ हो या दों में आया हुआ हो यहां पे कोई भी ऐसा फेक्टर नहीं है देखे दो के अलिया है इसमें भी नहीं है इसमें भी नहीं है तीन के अलिया है इसमें भी नहीं है इसमें भी नहीं है पांच के अलिया है इसमें भी नहीं है ऐसी कंडिशन में आपका जब तीनों ही नमबर के हैं दोस्तों कितना मिल गया आपको यहां पर यह आ गया आपका अठ्था रसू ठीक है आसान है धन्यवाद